असलाम अलाइकुम तो आज इस वीडियो का टापिक ही है कि मैं आप लोगों को स्विंग पेलियर पेट्रन समझा देता हूँ कि स्विंग पेलियर पेट्रन हमारे पास बनता कैसी है और हम इसको ट्रेट कैसी कर सकते है तो पर एक्जेम्पल मेरा जितने भी स्टेटिजी जी है तो इन स्टेट जो के साथ अप लोगों को मर्कीट का स्ट्रक्चर तेखना ही दिए हरो है का मर्केट UP TREND में है या मर्केट DAUN TREND में तो इसके साथ ही जरूर है और इसकी साथ सब्द nano क니다 हमार जरूर ऐस की 8085 परसैंते कुरेशी है concernipend on your емуर परिक्टन से है तो आप जहतन वन इस्टू पाइब कभी वन इस्टू से वन कभी वन इस्टू टेंड सही है तो इसी तरीकी से आप लोगों को एक्जबर्दस रिजल्ट मिलता ही स्विंग पेलियर पेटरंस है इसकी सास्थ जो सबसे बेस्ट वे तो अगर कोई ज्यादा रिस्क नहीं लेना चाहती तो यनि जितना आपकी स्टाब्लास है उतना ये पिपरणी और थाबस टीपई ऑवर वन इस्टू वन इस्टू टू ट्रीए इसकी ही साब से ट्रेड कर सकते हुआ तो अगर मार्चीट पर 95-97 परसंट है सी है मैंने जीतने भी अपनी जिन्दा के में त्रेट किए तो अलहाम्दुरिल्लाकर यह ज्यादा नहीं देता है तो वन इस्टू वन तो आपको कनपरम देता है सब आपको 100% देता है और इसकी सासद पर मार्केट का अंदाजा लेकर की वर वर इसकी सासद स्विंग पेलियर पेटरन जो है तो इस इसकी कि है इसी ने इसकी सिर्फ उपर इस्टापलास लगता है ज्यादा रिसक इसमें नहीं लेना चाहिए पर एग्जेमपल आप इदर इस्टापलास लगा हो तो ऐसा नहीं होता सी है तो आप लोग क्या इसे हाई की उपर इस्टापलास लगा सकती है और टार्गेट जो नीची कर सकती तो अबी मैं आपको एकस्प्लैन कर देतक हुं कर स्विंग पेरियर प्रेटर्ल हमारे पास बंता कैसे है मारकीट में तो यह कि एक एक्जेम्पल ऐसी है पिर मैं आपको रियल चार्ट में पियंद कर देतो बीयर शॉर बुलिश दूनों इसके साथ मारकीट का structure देखना ही थी हाई ज़रूर है market पर एक्जेंपल हमारे पस अब ट्रेंड में है आपको ने ज़रा रहे market मुसलसल यह higher high higher low और पिर से higher high तो market का structure क्या बुलिश ऐसी और market अब ट्रेंड में है तो इदर यह आपको ने ज़रा रहे market क्या कर देते है market market एक higher high बना लेता है इसके बाद market higher low बना देता है और market जब new high बनाने के लिए उपर जाते है तो market क्या कर देता है market सिर्फ इसी previous high की liquidity sweep कर देता है और market वापस नीचे आ जाता है candle नीचे close कर देता है तो यह हमारे पास swing barrier pattern बन जाते है और जैसे यह candle range के अंदर close कर देता है previous high की नीचे close कर देता है तो इधर इसे हम शाट कर देते है इस अप्लासिस की उपर लगा देते है और target नीचे range low demand zone support नीचे target कर देते है तो इसी तरीकी से हम लोग swing failure pattern trade करते है और यह हमारे पास इसी तरीकी से बानता है इस की सासथ जो will it और in will it swing failure pattern है तो आपको मैं real chart पे explain कर देता हूँ को real chart पे यह हमारे पास will it कब होगा और in will it कब होगा तो आ जाती है और real chart पे मैं आपको explain कर देता हूँ तो इदर आपको नज़रा रहे यह gold का चार्ट इसी है 30 मिनट टाइम प्रे में और इसकी सासथ मार्कीट downtrend में ता यह lower low lower high again lower low और मार्कीट फिर से पंप हुआ तो मार्कीट जैसे पंप हुआ तो मार्कीट ने अपनी previous high की liquidity sweep कर दिया और उसी की बात वापस range में आ गए त इसकी सासथ अगर आप देखें तो मार्कीट किया था अब ट्रेंड में ता यह higher high higher low higher high और अगेन higher low बनाने के लिए market आया लेकिन higher low नहीं बना सका और मार्कीट ने क्या ही कर दिया सिर्प इसकी liquidity sweep कर दिया और वापस range में आ गए तो इदर इसे पिर आगेन आपको नज़र कर देने से यह जब मार्कीट आ जाते है और मार्कीट ऊपर की high चला जाता ही सही है और मार्कीट अगर अगेन एक candle के अंदर नीचे आगाया पर एग्जेंपल यह विग उपर मारा और मार्कीट ने candle नीचे close कर दिया तो यह swing failure pattern आपकी पास विलेड ऐसी है मार्कीट उपर विग मारे और नीचे आ जाए रेंज की यह पर प्रेविस हमारे पास रेंज खाई ता ना इसके अंदर candle क्लोस कर दे तो यह हमारे पास swing failure pattern बन जाता है इसी है तो पिर हम ट्रेड ले सकते है इसी की उपर लगेगा और टार्गेट नीचे जो सपोर्ट डिम रेंज में आ जाते है पर एक्जेंपल जीस तरीकी से इदर हो ना मर्कीट ने एक candle नीची क्लोस कर दी है लेकिन दूसरा candle में वापस मार्कीट रेंज में आ जाते है इसी तूबाइ कर सकते है इसकी नीचे लगेगा और टार्गेट ऊपर जो supply zone या resistance आ रही है तो आप टार करसकते और इसकी सबसकत अगर मर्कट नीचे केंडल क्लोज कर दें वर दूसरी केंडल में वापस जो रेंज लुक में देनफें लॉक ईडय इसए तो इदें इसे चुबाय कर सकते और टारगेट उपकी सप्लाई जो कर सकते इसी है तो यह हमारे पास Will It तब होगा जब मारकीट वेग मारे और डाउन आ जाए या मारकीट एक केंडल नीचे क्लोस कर दिया और दूसरी केंडल में वापस आ जाए तो यह दोनों सूरतों में हमारे पास Swing failure pattern Will It होगा अब यह तो जो सारा सीन था तो यह तो Will It Swing failure pattern का सीन तक हमारे पास Will It Swing failure pattern कौन सा होगा इसके साथ साथ इसकी invalidation क्या है तो इसकी invalidation यह है का पर एक्जेंपल मारकीट आया और वेग मार और वापस उपर चला गए तो यह भी हमारे पास Will It है गर मारकीट एक केंडल नीची क्लोस कर दिया और दूसरा केंडल में वापस जून में चला जाए तो यह भी हमारे पास Will It है तो यह चीज़ तो आपको समझ आगा है लेकिन यह हमारे पास Invalid का होगा तो इदर यह आपको नजर आ रहा है यह हमारे पास Invalid तब होगा जब मारकीट आ जाए यह चीज़ बाहर क्लोस कर दिया सहि़ है और दूसरा केंडल भी बाहर क्लोस हो जाए सहि़ तो दूसरा केंडल जैसे बाहर क्लोस हो जाए बादी क्लोज कर देटें और दूसरा कैंडल भी बाहर क्लोज कर देते तो यह आपास आनफली अवर पर यस तुर पर यूद holiday हमारे बादी आपके पास विलेट हो सकती है और दूसरी में वापस दूसरी कैंडल में वापस मार किड़िड़ बादी अंदर आज़िए इसी है केंडल का बाड़ी अंदर आ जाए तो ये हमारे पास विलेट होगा और हम ज़स्विंग पेलियर फैटर ने इसको ट्रेट कर सकते हैं तो ये आप क्रिप्टो और पुरिक्स दूने में ट्रेट कर सकते हैं उसी है आपको खजार और एक्जेम्पल मिल जाएगा तो आप इन चीज को तोड़ा से स्टड़ी करो और इनको तोड़ा से समझो इन्शाला आप लोगों को बोजबर्दस रिजल्ट मिल जाएगा